नमस्कार आपका स्वागत है हमारे कारिक्रम जिसका नाम है कोई भी धन्धा छोटा नहीं होता आज हम बात करेंगे 5 ऐसे बिजनेस आइडियाज की जो आप 20,000 से लेकर 1,00,000 रुपए तक के निवेश में शुरू कर सकते हैं और वो भी घर बैठे पहला, हेंग मेड मुमबत्ती. मुमबत्ती की डिमांड हमेशा रहती है, चाहिए वो जन्मदिन के कारिक्रम हो या त्योहार हो. इसके अलावा इन दिनों कई रेस्तरा, घरों और होटलों के साथ सुगंधित और चिकित्सिय मुम्बतियों की मांग भी बढ़ रही है ताकि वे इन मुम्बतियों से एक खास माहौल बना सके मुम्बति बनाने के व्यवसाय को घर से लगभग 20,000 से 30,000 रुपए के कमनिवेश के साथ शुरू किया जा सकता है व्यवसाय शुरू करने के लिए उप्योग किये जाने वाले कच्चे माल में मोम, बाती, साचे, धागा, सुगंध तेल आधी शामिल है प्रमुक कच्चे माल के अलावा इसमें एक पिगलाने वाला बर्तन, थर्मा मीटर, मोम इकठा करने वाला बर्तन, वेटिंग स्केल, हथोड़ा और एक ओवन, मोम पिगलाने के लिए शामिल है दूसरा, पापड पापड की मांग भी साल भर रहती है क्योंकि इसे हर तरह के खाने के साथ खाया जाता है आजकल शादी, ब्याह और पार्टियों में पापड एक जरूरी आइटम की तरह हो गया है 30,000 रुपय से 40,000 रुपय के छोटे निवेश से शुरुत कर सकते हैं और लोकल स्टोर्स को बेच सकते हैं और आपको बड़े ब्रांट से घबराने की भी ज़रुरत नहीं है आप अपने प्रोडक्ट का भी ब्रांट बना सकते हैं आजकल खाने की चीजों में तो शुथता और हेल्दी सबसे बड़े ब्रांड फेक्टर होने लगे हैं। आप इन फेक्टर्स को प्रमोट करके अपना खुद का एक ब्रांड बना सकते हैं। तीसरा, नूडल्स नूडल्स विशेश रूप से जल्दी तयार होने वाला नूडल्स ग्रामिन और शहरी बाजारों में भारत में एक लोगप्रिया स्नैक है। नूडल्स निर्मान की प्रक्रिया सरल है और इसके लिए बुनियादी सामगरी जैसे गेहूं का आटा, नमक, चीनी, स्टार्च मसाले, वनस्पती तेल आदी की आवश्यक्ता होती है। सेमी आटومेटिक और फुली आटमेटिक नूडल्स बनाने वाली मशीने बाजार में उपलव्द हैं। नूडल्स बनानी की प्रक्रिया में आटा, स्टार्च और सोडियम बाइकार्बूनेट, आटा मिला कर और मशीन के माध्यम से इसे तयार करना शामिल है। नूडल्स को अपने इच्छा नुसार, शेप और साइज में काटा जा सकता है। इसके अलावा इन्हें सुखा कर पैक किया जाता है। कम शमता वाली नूडल बनाने वाली मशीनों की कीमत 40,000 रुपे से अधिक है। जबकि प्रिमियम वालों की लागत 1,500,000 रुपे से अधि है। चौथा, स्मार्ट फोन के लिए टेंपरड ग्लास। भारत में स्मार्ट फोन कितनी तेजी से बढ़ रहा है, ये किसी को बताने की कोई जरुरत नहीं है। स्मार्ट फोन के टेंपरड ग्लास को हाई टेंपरेचर वाली मशीनों में बनाया जाता है, जहां कांच को गर पाँचवा, पेपर बैक्स कम में उपलब्ध हैं, लेकिन इन में अधिक मैनुवल काम और एफर्ट लगता है। आपको कच्चे माल जैसे की कागस की चादरी, स्याही, छपाई रसायन, टैग आदी में निवेश करने की आवश्यक्ता होती है।